हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। अभी मतलब हो गया, एक बज गया था। अभी हम दोनों नैना और मैं बैठ के खाना खा रहे, पुलाव और अचार खा रहे। अभी नैना नैना को पुलाव बहुत पसंद है, सच बताऊँ, क्योंकि चावल जितना नहीं खाती है पुलाव मतलब उसको चावल पसंद नहीं है, लेकिन पुलाव पसंद है, वो भी अचार के साथ। और यहाँ पे नैना के पापा नहीं है, हम अकेले अकेले खा रहे हैं। और ये गए हैं एक जगह मतलब कोई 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 उनका दोस्त बुलाए थे तो वो गए हैं उनके घर। तो फिर हम माँ बेटी क्या बनाए, खच देखो चावल दोपहर का तो चावल हम खाते हैं, लेकिन चावल बनाओ फिर उसके साथ कुछ दाल बनाओ, फिर उसके साथ सब्जी बनाओ। और मैं ग्रीन मटर और आलू और फूलगोभी, टमाटर, प्याज दे के बनाई हूँ। और वो मेरे को भी पसंद है, नैना को पसंद है। जब नैना के पापा खाते हैं लेकिन ज़्यादा नहीं खाते, मतलब उनको इतना पसंद नहीं आता है, खाते हैं कभी कभी खाते हैं, लेकिन हमको ना एक दिन दो दिन छोड़ के दे दो ना, हम खा लेंगे, हमको इतना पसंद है। और यहाँ पे मैं नैना को रसगुल्ला कर कर के दे दे रही हूँ। और यहाँ पे अचार, थोड़ी सी अचार, मैं ज़्यादा अचार नहीं खाती हूँ, बस इतना इतना खाती हूँ, मेरे को ज़्यादा अचार पसंद नहीं है। और यहाँ पे मैं नैना को रसगुल्ला कर कर के दे रही हूँ, खा रहे हैं हम। फिर खा के नैना को सुला दूँगी, फिर मेरा बहुत भी काम है, काम ख़त्म करूँगी। तो फिर आज अक्षय तृतीया जो हमारा जो है, जो आज आ, मतलब आज क्या होगा ना, हमारा धान जो होता है ना, धान खेती में बुना जाएगा, तो इसीलिए आज पीठा बनाऊंगी, मतलब डोसा बनाऊंगी और सब्जी कुछ बनाऊंगी, चना भिगा के रख दी हूँ। और यहाँ पे हम दोनों माँ बेटी खा रहे हैं और नैना यहाँ पे टीवी देख देख के खा रहे हैं। और नैना सुनती नहीं है, मतलब यहाँ पे आप कुछ बोल रही थी। तो तो चलिए फिर हम खाना खाने के बाद फिर के कब मिलते हैं, पत, बात करते हैं। चलिए यहाँ पे नया हम दोनों खा लेंगे माँ बेटी, फिर जाके मिलते हैं। फिर यहाँ पे हो गया शाम, शाम में उसके बाद फिर जो उड़द दाल उसको साफ़ किया, चावल को साफ़ किया। कंकड़ बहुत होता है ना, कंकड़ बहुत रहता है चावल में और इसमें क्या बोलते हैं उड़द दाल में, खेती का है ना, खुद का घर का। तो यहाँ पे ये फिर इसको क्या करेंगे ना, फिर यहाँ पे मैं chana masala बनाऊंगी, आलू डाल के बनाती हूँ। मैं कैसे बनाती हूँ आपके साथ मैं recipe share कर देती हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा तेल गरम होने जाने के बाद जीरा दे दिया, मिर्ची दे दिया और प्याज दे दिया। यहाँ पे मैं अदरक लहसुन छिल मतलब कोट के रखी हूँ, ऐसे मिक्स मतलब पेस्ट नहीं किया है क्योंकि थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा नहीं, ज़्यादा बनाना है, फिर भी ज़्यादा मसाला हो जाता है, क्योंकि मेरे को पता नहीं, मैं थोड़ी सी मसाला में कुछ बना नहीं पाती हूँ, इसलिए मैं डांट खाती हूँ, सच बताऊँ। यहाँ पे मैं चना चेक कर देती हूँ, ठीक से भिगाए नहीं, क्योंकि मैं तीन बजे भिगाई थी तो फिर भी आज भीगा नहीं, ठीक से भीग गया था, थोड़ा सा और भीगना था। तो अच्छे से चना भीग जाने के बाद ना मतलब अच्छा होता है, इसलिए मैं ज़्यादा सीटी लगा दिया था, पाँच छः सीटी लगा दिया था धीमी आंच में। तो यहाँ पे प्याज को भून ले, भून लेती हूँ। फिर यहाँ पे मैं क्या दिखा रही थी, यहाँ पे मैं भूनने के बाद यहाँ पे आलू तीन जो उसी में डाल दिया था उबलने के लिए, उसको आलू को निकाल निकाल दिया। फिर उसके बाद मैं दो, जो दो टमाटर दो प्याज डाली थी, फिर उसके बाद मैं दो टमाटर डाल दूँगी। फिर और कुछ नहीं मतलब सादा सा chana masala है मतलब डोसा के साथ बन, खा, खाने के लिए। मुझे तो पसंद है, नैना के पापा को ऐसे तो डोसा पसंद नहीं, यहाँ पे डोसा का बैटर है, साइड में दूध है, सारे चीज़ मतलब छोटा सा स्पेस है, आप देख, देखे होंगे। छोटा सा स्पेस में सारे सामान रखने के लिए थोड़ा सा दिक्कत होता है, फिर भी एडजस्ट करना पड़ता है। जब मेहमान आ जाते हैं ना, मेरे को तो दिन भर काम लग जाता है, क्योंकि मतलब साफ कर करके छोटा जगह में, छोटा सा स्पेस में सारे मतलब खाना बनाना, वो करना तो टाइम लगता है। यहाँ पे मैं प्याज भून जाने के बाद फिर यहाँ पे मैं टमाटर दे दिया हूँ। थोड़ा सा टमाटर दे के फिर नमक दे दूँगी और थोड़ा सा पक जाएगा। यहाँ पे मैं स्वाद अनुसार नमक दे दूँगी, क्योंकि मेरे को दो तीन बार नमक दे देने से ना, सच बताऊँ, क्योंकि मेरे को इतना मतलब मेरा थोड़ा सा ज़्यादा नमक हो जाता है। और नैना के पापा को ठीक भी नमक नहीं है, उनको थोड़ा सा फिक्का वाला अच्छा लगता है, तो इसीलिए ना बोलते हैं कि सब्जी अच्छा नहीं बनी, ऐसे बोलते हैं। मैं बोलती हूँ आप जब फिक्का वाला सब्जी खाते हो तो अच्छा कैसे बनेगा। तो फिर मैं जब नमक थोड़ा सा अच्छे से डाल देती हूँ, फिर वो बोलते हैं हाँ अभी तो ठीक लगा, ऐसे बोलते हैं। तो यहाँ पे मैं उसके बाद कुछ सूट नहीं किया, वहाँ पे बस अदरक लहसुन को जो छेच के रखी थी उसको दे दिया, थोड़ा सा लाल मिर्च दे दिया, थोड़ा सा गरम मसाला दे दिया और जो हल्दी, बस इतना ही दे के उसको अच्छे से भून दूँगी, जो थो, थोड़ा बहुत मतलब ये है। तो अच्छे से भूनने के बाद उसको मैं मतलब अच्छे से भुन गया, देख सकते हो तेल निकल गया और मसाला कितना अच्छा दिख रहा है और टेस्ट भी था। ऐसे बना के एक बार खाइएगा आलू डाल के। तो यहाँ पे मैं आलू डाल दिया, दो तीन मिनट के लिए उसको भी भून दूँगी। भूनने के बाद फिर मैं उसको अच्छे से भूनूँगी, क्योंकि आलू का जो आलू के अंदर सारे मसाला मिल जाए। तो उसके बाद मैं थोड़ा सा ना चना को क्या करती हूँ, चना को निकाल के थोड़ा सा हाथ में या जो मैश कर लेती हूँ, नहीं तो गोटा गोटा रह जाता है, देख सकते हो मैं थोड़ा सा हाथ में मैश कर दिया था। फिर भी मैं बाद में ना थोड़ा सा चम्मच में थोड़ा सा मैश मैश कर दूँगी, नहीं तो ऐसे मतलब थोड़ा सा डोसा में खाने के लिए, फिर डोसे में खाने के लिए थोड़ा सा ये चाहिए ना, तो इसके बाद मैं उसको ढक दूँगी जो सारे सामान। और धनिया पत्ता यहाँ पे रखी हूँ, उसको धो के काट के रख दूँगी। तो मेरी हो गया, अभी मेरा पक गया है। अभी मैं थोड़ा सा भी मतलब बीच में निकाल के मैश कर दिया था। अभी मेरा पक गया और धनिया पत्ता डाल दिया हूँ, थोड़ा सा गरम मसाला डाल दूँगी, गरम मसाला डाल दूँगी, उसके बाद डोसा बना दूँगी। अभी देख सकते हो थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया हूँ और थोड़ा सा ये कर दूँगी मतलब मिला के फिर निकाल दूँगी, क्योंकि डोसा भी बनाना है, नैना को लगी है भूख, क्योंकि वो दिन में आज सोई नहीं, जितना भी बोली सो जा थोड़ा सा, क्योंकि दोपहर में इधर उधर होने में ना मेरा सर दुखता है, रात को ठीक से नींद पूरी नहीं होता है, फिर उसके बाद सर दुखता है तो फिर मेरे को चिड़चिड़ लगता है, तो उसको बोलती हूँ सो जा सो जा, खाना तो खा लिए थे तो सोई नहीं। यहाँ पे मेरा डोसा हो रहा है और मस्टर्ड ऑयल दे के बनाती हूँ, एकदम अच्छा वाला टेस्ट आता है। और यहाँ पे नैना के लिए निकाली हूँ, लेकिन नैना क्या करती है पता है, सब्जी तो उसको डोसा के साथ जो भी मतलब बड़ा हुआ डोसा हुआ उसको तो सब्जी चाहिए, लेकिन सब्जी नहीं खाती है, बस उसका जो फ्लेवर है जो मसाला है उसको निकाल के खा देती है, सारे चना बना जो भी है रह जाता है। मैं दे दिया हूँ उसको उसी में, फिर हम दोनों भी उसमें बैठ के खा लेंगे। और मैं मैं तो एकदम पतला पतला बनाती हूँ और थोड़ा सा बेटर ना मोटा है, क्योंकि वो नैना के पापा को बना के दूँगी मोटा मोटा डोसा। और नैना प्लेट में ले चुकी है वो जो डोसा एक बनाई थी। और यहाँ पे थोड़ा सा देख सकते हो मेरा डोसा और जो आज dinner में क्या बना, आज dinner में डोसा और chana masala बना है। तो आइए खा लीजिए हमारे साथ। <laughs> आपको भी मैं बुला मतलब वो आ जाइए। तो चलिए उम्मीद करती हूँ आपको ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो like कर देना, share कर देना, चैनल में नया है तो subscribe करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे मैं मतलब ये तो देख सकते हो थोड़ा सा मोटा बैटर है, पतला पतला डोसा बनाने के लिए ना थोड़ा सा बैटर को पतला करना चाहिए, लेकिन मैं अभी पतला नहीं करूँगी क्योंकि नैना के पापा के लिए थोड़ा सा मोटा वाला बनाऊँगी। तो इसीलिए बोलते हैं कि मेरे वो एकदम क्रिस्पी वाला मोटा वाला, थोड़ा सा ज़्यादा मोटा नहीं है, ज़्यादा ऐसे पतला नहीं है। यहाँ पे मैं ये नैना को ले ले के ये बस ये नैना का हो गया खाना, मतलब दो डोसा खाती है वो। फिर देखो कि कैसे बैठ के खा रही है। और ये मैं उसको बोली कि हाई कर दो, <laughs> फिर वो हाई कर दिया। तो चलिए फिर आशा करती हूँ ये वाला ब्लॉग अच्छा लगा तो अच्छा लगा like कर देना और बर्तन सारे साफ करना है। तो उम्मीद करती हूँ बाय बाय, फिर मिलेगा और एक नया वीडियो के साथ। बाय।